नमस्कार दोस्तों, rpf सब इंस्पेक्टर का एग्जाम अब काफी करीब है और इस अंतिम समय में कुछ महत्वपूर्ण चीजें और कुछ शानदार टिप्स मैं आप सभी लोगों को देना चाहता हूं। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा अगर आप rpf सब इंस्पेक्टर का ये एग्जाम बहुत सीरियस देना चाहते हैं और इस एग्जाम को निकालना चाहते हैं, क्योंकि कुछ ऐसी गलतियां आप एग्जाम में करते हो, चाहे वो टाइम मैनेजमेंट से जुड़ी हो या जब कोई ऐसा प्रश्न आ जाए कि जिसमें बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है, या कई सारी ऐसी गलतियां होती है जो आपसे एग्जाम में हो ही जाती है, तो वो सब गलतियां ना हो और इस एग्जाम को आप निकाल सकें, इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट बातें मैं करने जा रहा हूं। पूरा वीडियो ध्यान से सुनिएगा। देखिए, पहले कुछ कॉमन चीजें आपको जल्दी से रिवाइज करा दूं कि चार सौ बावन पद हैं, पूरे भारत से लाखों की संख्या में विद्यार्थी बैठने वाले हैं केवल चार सौ बावन, फोर फिफ्टी टू वैकेंसीज के लिए। दो दिसंबर से एग्जाम शुरू होने जा रहा है, तेरह दिसंबर को इसका लास्ट एग्जाम रहेगा। टोटल नब्बे मिनट का समय है, एक सौ बीस क्वेश्चन है और हर स्थिति में आपको सही प्रश्न के लिए, सही उत्तर के लिए एक अंक, लेकिन अगर आपसे गलती होती है तो वन थर्ड इसमें काटा जाएगा। ठीक है, आपको इसमें पता हो तो जनरल अवेयरनेस यानी जीएस, अब जीएस के अंदर history, geography, polity, physics, chemistry, bio, static GK, economics, current affairs सब कुछ शामिल है, जिसके पचास सवाल रहेंगे। मैथ्स और रीजनिंग दोनों के ही पैंतीस पैंतीस सवाल हैं, यानी एक सौ बीस क्वेश्चंस, एक सौ बीस नंबर, नब्बे मिनट का समय, एक तिहाई नेगेटिव मार्किंग आपकी रहने वाली है। सिलेबस और सारी चीजें पहले भी मैंने बताई है, फिर भी आप चाहें तो वीडियो को रोक के देखकर आराम से आप यहाँ पे समझ सकते हो, है ना। और ये जिसके बारे में अभी हम सारी बातें करने वाले हैं। अब सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा जिस पे हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे करें तैयारी, क्या हो आपकी रणनीति इन अंतिम दिनों में। तो मेरे अनुभव के आधार पे बहुत सारे बच्चे जिन्होंने सफलता हासिल करी उनके आधार पर, और बहुत सारे वो भी बच्चे जो असफल परीक्षा में हुए हैं या जिन्होंने गलतियां करी हैं और बहुत कम नंबर से एग्जाम में रह गए, उन सब के अनुभव के आधार पे कुछ चीजें बता रहा हूं, आप इन्हें नोट करिएगा और इन चीजों का ध्यान रखिएगा। देखिए, सबसे पहली चीज आपको यह समझनी है, अच्छा हम ये भी बात करेंगे कि अभी एएलपी का जो एग्जाम हो रहा है इससे हमें और क्या सीखना चाहिए। इन एग्जाम को देखते हुए हमें पता चलेगा कि रेलवे का भी मूड क्या चल रहा है, है ना। चलिए, आपको सबसे पहले तीन विषय हैं, मैथ्स, रीजनिंग, जीके, जीएस। अब दो प्रकार की स्थितियां बन सकती है, कुछ बच्चों ने पूरा सिलेबस कर लिया होगा, कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका भी सिलेबस बचा होगा। अब याद रखिए, जितना कवर किया जा सकता है, जितनी चीजें हैं, अगर आपका सिलेबस ऐसा है कि ठीक है दस बीस परसेंट बचा है तो आप उसको कवर करने का प्रयास करिए। अगर इससे ज्यादा बचा है तो मेरा सजेशन रहेगा कि आपका अब समय प्रैक्टिस पे ज्यादा जाना चाहिए। मैं हमेशा एट्टी ट्वेंटी का रूल फॉलो करने का कहता हूं। अगर अंतिम समय आ चुका है, अंतिम समय इन द सेंस कि आप अब एग्जाम के एकदम करीब हैं, तो आप एट्टी ट्वेंटी का रूल फॉलो करें। अपना दिन का अस्सी प्रतिशत समय प्रैक्टिस पे दीजिए और ट्वेंटी परसेंट समय जो है कुछ नया पढ़ने पर या फिर आपको रिवीजन करना है, इन चीजों पे आप समय दीजिए।
प्रैक्टिस करना, उसका बहुत अच्छे से एनालिसिस करना, ये सब चीजें है ना। प्रैक्टिस में पीवाईक्यूज आ जाएंगे, एमसीक्यूज आ जाएंगे, मॉक टेस्ट आ जाएंगे, ये सब चीजें प्रैक्टिस का पार्ट है, है ना। तो आपके दिन का अब 80% समय प्रैक्टिस पे जाना चाहिए, 20% समय कुछ नया पढ़ना है, कुछ सिलेबस कवर करने में बचा है, कुछ आपको रिवाइज करना है, इन सब चीजों की तरफ आपका समय जाना चाहिए। क्योंकि आप अगर केवल पढ़ते रहोगे और आप सोचोगे कि ठीक है प्रैक्टिस करने से वो टाइम ही वेस्ट होगा, टेस्ट लगाने से टाइम वेस्ट होगा, कुछ पढ़ ले तो हमारे लिए ज्यादा अच्छा होगा, ये आपकी बहुत बड़ी गलती होगी। टेस्ट को इग्नोर मत करिएगा और ये गलती बिल्कुल नहीं करना है कि टेस्ट लगाना ही नहीं है। अब वैसे तो समय यह है कि एक दिन में आपके दो टेस्ट लगने चाहिए कम से कम, पर एक टेस्ट भी लगाओगे तो ठीक है और दो लगाओगे तो बहुत अच्छा है, लेकिन जितने ज्यादा टेस्ट लगाओगे, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे, उतना आप बाकी सब लोगों में आगे रहोगे, क्योंकि टेस्ट से ही आपकी बहुत सारी गलतियां सुधरती है, टेस्ट से आपका टाइम मैनेजमेंट सुधरता है, टेस्ट से आप वो सारी गलतियां जो आप एग्जाम में कर सकते थे वो सुधर जाएंगी। इसलिए ध्यान रखिएगा, टेस्ट को इग्नोर नहीं करना, टेस्ट लगाना बहुत जरूरी है। अब आप जब भी टेस्ट लगाते हो, ये बात ध्यान रखना कि आपका हमेशा टारगेट ये होना चाहिए कि आप ये मानकर टेस्ट लगाओ कि आप रियल एग्जाम दे रहे हो। एकदम वैसे ही टेस्ट लगाओ कि आप एग्जाम हॉल में बैठे हो और रियल एग्जाम दे रहे हो। अगर आपने पहले कभी ऑनलाइन एग्जाम नहीं दिया है तो रेलवे ने एक डे, डेमो टेस्ट भी जारी कर दिया है, या आप लैपटॉप पर या किसी कंप्यूटर पर जरूर कम से कम एक बार आप प्रैक्टिस करके जाएं ताकि आपको वहां पे एकदम नया ना लगे। तो आपको एक बार ऑनलाइन टेस्ट जरूर लगा के जाना चाहिए। या मैंने भी एक वीडियो बनाया है कि ऑनलाइन टेस्ट कैसे होता है, रेलवे ने जो डेमो टेस्ट दिया था वो आप देख कर जाइए ताकि आपको पता रहे कि हाँ क्या क्या ऑप्शन है, कहां पे क्लिक करना है, कैसे आगे बढ़ना है, उसकी जानकारी होनी ही चाहिए आपको। ठीक है, जब भी टेस्ट लगाते हो पहला आपका टारगेट है शुरू से लास्ट तक पहुंचना। 120 सवाल आएंगे तो क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 120 तक आपको हर हाल में पहुंचना है। अच्छा, एएलपी का भी जो पेपर आ रहा है ना, इससे एक बात समझ में आ गई कि रेलवे ऐसा कोई बहुत भयंकर चेंज नहीं करने वाला है कि एकदम ही कुछ नया आ जाएगा या रेलवे कुछ नया ही कर देगा जो पहले कभी नहीं हुआ, ऐसा कुछ नहीं होना है। जो आपने पढ़ा है उस पर विश्वास रखिए, जो आपने मेहनत करी है उस पर विश्वास रखिए, सब उस दायरे में ही आना है। तो कुछ ऐसा अचानक नया नहीं आ जाएगा, तो इसलिए बहुत ज्यादा पैनिक नहीं होना है, टेंशन नहीं लेना है। दूसरा, एएलपी में मिक्स सवाल आ रहे हैं। मिक्स सवाल कैसे? मान लीजिए पहला सवाल मैथ्स का है तो दूसरा जीके का आ गया, फिर तीसरा मैथ्स का आ गया, चौथा रीजनिंग आ गया, पांचवा जीएस आ गया, छठवां मैथ्स आ गया, कहीं भी कोई भी क्वेश्चन आ रहा है। तो बहुत हद तक संभावना है कि जब आप rpf का एग्जाम देंगे तो उसमें भी यही हो सकता है कि आपके सामने कौन सा क्वेश्चन आ जाए, सब्जेक्ट वाइज मतलब सेक्शन वाइज पेपर नहीं आ रहा है एएलपी में, rpf में भी पहले यही रहा है। तो हो सकता है, कुछ भी नहीं कहा जा सकता, हो सकता है कि सेक्शन वाइज एग्जाम आ जाए, हो सकता है आपका मिक्स एग्जाम आ जाए, इसलिए हर परिस्थिति के लिए तैयार रहिएगा। इसीलिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 120 तक पहुंचना।
पहले राउंड में वो सारे प्रश्न लगा लो जो आपसे बन रहे हैं, फिर उन प्रश्नों के लिए अलग से समय रखिए कि अब भाई आखिरी का 10 मिनट, आखिरी का 12 मिनट उन सवालों के लिए जो बन सकते हैं, या आप तुक्का ही मारना है या आप छोड़ना ही है, उन सवालों को लास्ट में देखना है। इसीलिए आपको वो गलती नहीं करना है कि नहीं मैं तो लगातार करते चलूंगा, किसी प्रश्न में 10 मिनट भी लगेंगे तो मैं तो दूंगा नहीं। अगर प्रश्न बन रहा है लेकिन 5 मिनट 10 मिनट तक लग सकता है, छोड़ दीजिए। स्पीड ब्रेकर से सावधान रहिए। ऐसे सवाल जो आपकी स्पीड को ब्रेक करेंगे, ऐसे सवाल जहां आपको लग रहा है कि यार समय लग जाएगा, मत टाइम वेस्ट करिए। यह बात बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिए। शुरू से आखिरी तक पहुंचना इंपॉर्टेंट है। रिजर्व टाइम का यूज करना है, यह भी इंपॉर्टेंट है जो मैं आगे बता रहा हूं। स्कोरिंग सब्जेक्ट पे फोकस करना भाई, मैथ्स, रीजनिंग और जीएस तीन सेक्शन है। आप कितना भी पढ़ लो, दो विषय ऐसे हैं जिनमें आप 90% स्कोर खींच सकते हो, और बल्कि कई बच्चे तो 100% ले आते हैं, वो है मैथ्स और रीजनिंग। और आप कितने ही साल से पढ़ रहे हो तब भी कोई गारंटी नहीं है कि आप जीएस में 100% मार्क्स ले ही आओगे। इसलिए भाई याद रखना, जीएस कितना ही पढ़ो कम है, और आप कितने ही साल पढ़ते रहो ये कभी खत्म नहीं होने वाला। मैथ्स और रीजनिंग इनका अंत है, मतलब इनकी एक सीमा है, इन इससे ज्यादा कुछ हो नहीं सकता, और इनमें आप 100% मार्क्स ला सकते हो। अगर परसेंटेज बहुत अच्छे से पढ़ लिया तो सवाल कैसा भी हो बन ही जाएगा। आपने इतिहास कितना ही पढ़ लिया हो, भूगोल कितना ही पढ़ लिया हो, कोई गारंटी नहीं कि हर सवाल बन ही जाएगा। इसीलिए हमें हर सब्जेक्ट का बैलेंस बनाना है। याद रखिए, इनमें जितने मार्क्स खींच सकते हो खींच लेना, क्योंकि जीके जीएस का कोई अंदाजा नहीं, कहां से प्रश्न आ जाए, क्या पूछ ले, कोई भरोसा नहीं है ना। इसलिए असली टक्कर मैथ्स और रीजनिंग में रहेगी, ये बात ध्यान रखना। इसलिए स्कोरिंग सब्जेक्ट्स पे ज्यादा मेहनत करनी है, जीके जीएस पे नहीं। मतलब जीके जीएस पढ़ना है पर इतना नहीं कि मैथ्स रीजनिंग को इग्नोर ही कर देना है, ये गलती नहीं करना। स्कोरिंग सब्जेक्ट आपको कट ऑफ पार करवाएंगे, स्कोरिंग सब्जेक्ट ही आपको कंपटीशन में आगे करेंगे, ये बात ध्यान रखना। इसलिए सिर्फ जीके जीएस महत्वपूर्ण है ऐसा नहीं है, क्योंकि जीके जीएस पढ़ने में मजा आता है, नई नई चीजें पता चलती है, और जब पढ़ो तब लगता है कि अरे ये तो मुझे पता ही नहीं था, ये और नया पता चला। और आप, मैं बता रहा हूं, आप दो साल पढ़ते रहो, आपको यही फील हमेशा रहेगा। लेकिन इतना पढ़ने के बाद भी 50 में से अगर 30 ही नंबर आ रहे हैं, 35 ही नंबर आ रहे हैं, तो हमें समझना पड़ेगा कि भाई मैथ्स में 35 में से अगर 32 या 33 नंबर आ रहे हैं, रीजनिंग में 35 में से 35 आ रहे हैं, तो वो सब्जेक्ट ज्यादा अच्छे हुए ना, क्योंकि गारंटी तो है कि बन जाएगा। जीएस में तो कोई गारंटी ही नहीं है, हो सकता है 25 में या 20 में ही आप सिमट जाओ, नेगेटिव मार्किंग होने के बाद पता नहीं कहां चले जाओ। इसलिए पगलाना नहीं है हमें जीएस के चक्कर में, अच्छा खासा गेम बिगाड़ना नहीं है। मैंने देखा है कि जीएस के चक्कर में लोग मैथ्स रीजनिंग को बर्बाद करके आते हैं और सिलेक्शन होना होता है तो और अपने हाथ से ही अपने सिलेक्शन को रोक देते हैं, इतना जीके जीएस के पीछे पड़ जाते हैं। ध्यान रहे, स्कोरिंग सब्जेक्ट से ही मार्क्स खींचने हैं। जीके जीएस कैसा आएगा, क्या आएगा, क्या बनेगा, एग्जाम में ही पता चलेगा। इसलिए इनका आपको ध्यान रखना है, एकदम पागल नहीं हो जाना इसके पीछे। इसके बाद टाइम मैनेजमेंट एक बहुत महत्वपूर्ण चीज है। अपने 90 मिनट को आज ही बांटो और आज के बाद जैसे भी प्रैक्टिस करते हो वैसे करो। आप अगर मिक्स सवाल आ रहे हैं तो एटलीस्ट आपको यह करना है भाई, मेरा तो सजेशन रहेगा कि आप मानो कि मुझे पूरा पेपर 80 मिनट में ही हल करना है और आखिरी के 10 मिनट उन सवालों के लिए रखो जो आपसे नहीं बने या आपको लगा कि इसको आखिरी में देखेंगे, 10 मिनट उस नाम का रखिए, है ना। और मैथ्स रीजनिंग में ही टाइम लगना है, जीएस में तो पता है तो ठीक, नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। चलिए, तो 80 मिनट, बल्कि मैं अगर आपकी जगह होता तो ये रेशो 75 और 15 का रखता कि भाई इतना रेशो होना है, बाकी आप 80 और 10 भी रखोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिस सवाल में समय लगे, जिस सवाल में लगे कि ये तो बहुत कैलकुलेटिव हो रहा है या इसमें 5 मिनट तक खराब हो जाएगा, मत करना। जहां समय लगे उसको लास्ट में देखना, है ना। दूसरी बात याद रखना कि ओवरऑल अगर 120 सवाल आ रहे हैं, इन 120 सवालों में मैथ्स और रीजनिंग के 70 सवाल हैं, तो आप बिल्कुल मानसिक रूप से तैयार रहिए कि कम से कम 5-6 सवाल ऐसे रहेंगे जो एकदम नए हो सकते हैं, पहली बार आपको दिखे हो या उस प्रकार का आपने ना पढ़ा हो। तो 5 या 6 सवाल से इतना दिमाग पे लोड नहीं ले लेना है कि आप बाकी के सवालों को बिगाड़ के आ जाए। नया कुछ नहीं आ सकता, ऐसा कुछ नहीं आएगा कि एकदम ही आपसे कुछ ना बने, और अगर ऐसा होगा तो 2 4 6 सवाल होंगे तो ठीक है, उनको लास्ट में देख लेंगे, उनको बाद में आप कर लेना। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि 70 में से अगर मैं 6 सवाल हटा दूं तो जो 64 सवाल है वो आपने पढ़े ही ना हो। इन्हें तो अच्छा करो, इनको तो अच्छा करके आओ, बाकी जो नया है समझ लेंगे। तो नए के लिए भी तैयार रहो, लेकिन वो नया एकदम ऐसा नहीं होगा कि जो आपके बस का ना हो, तो इसलिए इसका ध्यान रखिए, है ना। टफ क्वेश्चन को स्किप करना है, छोड़ना है, लास्ट के लिए रखना है। आपका कम से कम सेफ स्कोर मेरा अनुमान है कि 100 प्लस होना चाहिए, 100 के आसपास तो आपका टारगेट होना चाहिए कि 90, कैटेगरी वाइज अगर देखें तो 90 से ऊपर। और अगर आपकी अच्छी पढ़ाई है तो मेरा तो सजेशन है कि भाई इतनी अच्छी तैयारी करो, इतना अच्छा टेस्ट लगाओ, इतनी प्रैक्टिस करो कि 100 पार आपका हो जाए। 100 के ऊपर अगर आप अपने आप के मार्क्स सुरक्षित कर लेते हो, पूरी उम्मीद है कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी फिर एग्जाम का लेवल और कितने बच्चे एग्जाम देने आते हैं, फिर बहुत सारी चीजें होती है, लेकिन गिरी से गिरी हालत में आपको बता रहा हूं कि इतना तो आपका लक्ष्य होना चाहिए कि इसके ऊपर तो आपको करके आना है।
बाकी हो सकता है अभी टेस्ट में कम नंबर आ रहे हो, और प्रैक्टिस करिए और अच्छा करिए, और बाकी जितना अच्छा हो, क्योंकि मैं कट ऑफ बता भी दूं, मैं 100 बोल भी दूं, हो सकता है 90 पे ही सिलेक्शन हो जाए, हो सकता है 85 पे ही सिलेक्शन हो जाए, पर हम एक टारगेट तो रखें कि यार इतना करने का तो प्रयास करना है, बाकी फिर एग्जाम में जो बेस्ट होगा वो ठीक है, बाकी फिर जो होगा देखा जाएगा। इसलिए जो बेस्ट हो वो करना है, लेकिन अगर ये टारगेट करके चलोगे तो सेफ होने की बहुत ज्यादा उम्मीद है। ठीक है, अंतिम समय में अपने आप को रिलैक्स रखना है, एग्जाम के एक दिन पहले पढ़ना बंद कर देना है, जहां भी आपका सेंटर है वहां पे टाइम पे पहुंचना है, पहले से सारी जानकारी करके रखें। ऐसा नहीं करना है कि रात भर आप यात्रा कर रहे हो, सो रहे नहीं हो, पूरी पढ़ाई बेकार हो जाएगी। आराम करना बहुत जरूरी है, एक दिन पहले पहुंचना जरूरी है, रेस्ट करिए, अच्छा बैलेंस्ड नॉर्मल खाना खाइए, बहुत हेवी, इन सब चीजों का ध्यान रखें, क्योंकि इतने महीने आपने पढ़ाई करी और थोड़ी सी लापरवाही में अगर एग्जाम बिगड़ जाए तो बड़ा दुख होता है उस केस में। इसलिए माइंड का रिलैक्स होना बहुत जरूरी है। अगर अच्छा रिलैक्स्ड माइंड है, बहुत अच्छा परफॉर्म आप एग्जाम में करोगे, लेकिन अगर अच्छा आपने बैलेंस नहीं करा, बड़ा मुश्किल हो जाएगा ये, है ना, इसलिए इसका ध्यान रखिए। और जब भी टेस्ट लगाते हो, टेस्ट लगाओ, एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है। टेस्ट लगा के छोड़ नहीं देना है कि 120 में से 70 नंबर आए, 80 नंबर आए, चलो हो गया। एनालिसिस करना उतना जरूरी है। अगर डेढ़ घंटा टेस्ट लगाया है ना, तो डेढ़ से दो घंटा एनालिसिस करो, क्या बना, क्या नहीं बना, क्यों नहीं बना, क्या माइनर मिस्टेक हुई, कौन सी ऐसी गलती थी कि यार बताओ हमने बीस और पंद्रह का गुणा करना था, उसको हमने गलत कुछ कर दिया। मतलब ऐसी जो कई बार छोटी-छोटी गलतियां हो जाती है कि ऐसे करोगे तब तो ठीक है, लेकिन टेस्ट में ही वो छोटी-छोटी गलतियां होती है, तो ये प्रैक्टिस से सुधरती है। कौन से ऐसे चैप्टर हैं कि जो हर बार बनते हैं, कुछ ऐसे चैप्टर हैं कि यार ये चैप्टर से हर बार गलत होता है, मिश्रण कितना भी कर लो इसका सवाल गलत हो रहा है। तो जब आप एनालिसिस करोगे तो पता चलेगा कि क्या गलतियां हो रही है। अब उस गलतियों के लिए एक्शन लो कि अच्छा मैथ्स में मिश्रण गलत हो रहा है ना, चलो मिश्रण को अब रिवीजन करना पड़ेगा, मिश्रण के जरा 50-100 सवाल लगाने पड़ेंगे। तो ये टेस्ट से फायदा होता है। टेस्ट लगाया, एनालिसिस करा, अपनी कमियां पता चली, उन कमियों पर काम करना है। और उन कमियों पर काम कब करना है? इस 20% समय में। 80% प्रैक्टिस, 20% समय अपनी कमियों पर, अपनी गलतियों पर, जहां पे और सुधार करने की आवश्यकता है उन चीजों पर काम करना है। तो अगर आप अंतिम दिनों में इन सब बातों का ध्यान रखते हैं तो मुझे उम्मीद है आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा। और प्रैक्टिस के लिए विनर्स की टेस्ट सीरीज भी उपलब्ध है, 149 में 45 टेस्ट है विद सॉल्यूशन है। आप चाहें तो विनर्स की एप्लीकेशन पर ये टेस्ट सीरीज ले सकते हैं। तो मेरी तरफ से, मतलब मैं बोलने को तो एक घंटे दो घंटे आपको पॉइंट्स बता सकता हूं, पर अब समय जितना बचा है और जिन चीजों का ध्यान रखना है उनमें ये महत्वपूर्ण चीजें हैं, इन सब चीजों का ध्यान रखें। बाकी अपने ऊपर भरोसा रखिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव थिंकिंग रखिए और आपने अगर मेहनत करी है तो पेपर अच्छा जाएगा, है ना। पेपर के पहले नो डाउट बड़ा टेंशन होता है, थोड़ा लगता है कि पता नहीं मुझसे बन पाएगा कि नहीं, पेपर पता नहीं कैसा आएगा, लेकिन जब पेपर सामने आता है, दो चार सवाल, आठ दस सवाल जब गुजरते तो लगता है कि नहीं यार ये तो पड़ा हुआ है, तो सब अच्छा होगा। इसलिए रिलैक्स रहिए। और अगर शुरुआत में कुछ सवाल ऐसे भी आ जाएं जो ना पढ़े हुए, इसलिए जब आप आगे बढ़ते जाओगे तो कभी-कभी पेपर बनाने वाले ना शुरुआत में जानबूझ के ऐसे सवाल, कठिन सवाल, नए-नए सवाल रखते ताकि जो बच्चा खुद को कंट्रोल नहीं कर सकता वो वहीं उसका दिमाग खराब हो जाएगा कि अरे पेपर में तो कुछ भी नहीं बन रहा, पता चल रहा है कि शुरू के 10 से 15 सवाल टफ थे, आगे सब इजी था। इसलिए शुरू से आखिरी तक पहुंचना महत्वपूर्ण है। तो उम्मीद है कि ये सब चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपका पेपर बहुत अच्छा जाएगा। मैं पूरा WINNERS परिवार आपके साथ है और सभी की तरफ से आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। और बस खुद पे विश्वास रखिए और शानदार तरीके से पेपर दीजिए। और बस एक ही चीज अपने से कहिए कि जो बेहतरीन हो सकता है वो अपना करने का प्रयास करेंगे, अपना सर्वश्रेष्ठ देंगे और जो होगा देखा जाएगा। थैंक यू, जय हिंद, ऑल द बेस्ट।